दोस्तों हिंदी फिल्म के सुपर इस्टार अभिनेता धरम जी यानि धर्वेंद्र अपने पुडाने दिनों को खिसे आये दिनों सुनाती रहते हैं हलाकि अपने लेटेस्ट वीडियो में धर्वेंद्र ने 100 का किलिप सेयर किया है हलाकि इसमें उन्होंने अपने गाउं सनेहावाल की यादों को ताजा किया है हलाकि वीडियो में धर्वेंद्र पंजाब लुधियाना इस्तित अपने गाउं बचपन के घर जाते नजर आये अलाकि इसके साथ उन्होंने बचपन के दिनों को याद कर लंभों को एक बार फिर इक्सपेंस दिया है दोस्तो दरसल बिनैन पाट के टीवी सो हर घर कुछ कहलाता है होश्ट के साथ धरवेंदर अपने गाउं सनिहावाल का चक्कर लगाते हैं दोस्तो उन्होंने इसे साजा करते हुए लिखा है हलाकि जिन्दगी का सच हमें तब एहसास होता है जब वो चले जाते हैं हलाकि वीडियों में धरवेंदर अपने गाउं के घर जाते हैं जहां उन्होंने देखने लोगों की भीर अपने एस्टार का रस्ता तक रही होती है घर के अंदर जाने के बाद धरवेंदर ने कुछ पुरानी तस्वीरों का खिसा सुनाया हलाकि अपने एक बलेक एंड वे हाउट फोटो को दिखाते हुए धरवेंदर ने बताया कि उस फोटो के उन्होंने टेलेंट का अंस्टेट में भेजा था दोस्तो दरसल धरवेंदर ने बिनय को अपने माता पिता भाई बहन और बेटे को गुजरे जिनों की तस्वीरे दिखाई हलाकि धरवेंदर के फैंस ने एक्टर के इन बीते जिनों को याद को सहारा है हलाकि एक यूजर ने लिखा आप आज भी अपने गाउं के मिटी से जुरे हो हलाकि आपको अंदर आज भी सनेहावाल का धरवेंदर मौजूद है यही आपकी अच्छी और इंसानियत का सबसे बरारूप है हलाकि कई अन्य यूजर ने भी धरवेंदर की तारिफ की है दोस्तो हलाकि धरवेंदर का जनम 1935 को सीख पन जावी जाट पडिवार में हुआ था हलाकि उनके पिता का नाम केवल किशन सिंग और मा सवन्त कोर थी एक्टर ने लुधियाना से अपनी पठाई पुरी की थी एक्टर बनने के लिए मुंबई आये और फिर यहीं बस गए हलाकि अब धरवेंदर अपना ज्यादा तरसा में अपने फर्म हाउस में भी ताना पसंद करती है जो की लोन वाला में है दोस्तों वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताना और हमारे इस चैनल को अभी तक सस्क्राइब नहीं किये हैं तो नीचे लाल बटन को दवा के चैनल को सस्क्राइब जरूर कर देना साथी साथ वीडियो के लाइक और सेयर जरूर कर देना